नमो नारायण मित्रों, मैं राहुलेश्वर स्वागत करता हूं आपका Bhagya Manthan में। मित्रों, आज हम बात करेंगे मेष राशिफल 2019 के बारे में। मित्रों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ग्रहों का गोचर मानव जीवन और प्रकृति को सदैव से प्रभावित करता आया है। ग्रहों के गोचर फल स्वरूप समय समय पर प्रकृति और मनुष्य पर पड़ने वाले प्रभावों पर निरंतर कड़ी शोध के पश्चात ज्योतिष विद्या के स्तंभ स्थापित किए गए हैं और यही स्तंभ चिरकाल से मनुष्य को जीवन में सफलता दिलाने व आने वाली समस्याओं से बचाव के लिए मार्गदर्शन के लिए प्रयोग किए जाते हैं। ज्योतिष विद्या सदैव से मनुष्य को बुरे कर्मों से दूर कर अच्छे कर्मों की तरफ ले जाती है और मनुष्य को नियम से जीने के भौतिक और अभौतिक लाभ व हानि से अवगत कराती है। ज्योतिष का उद्देश्य आज भी मानव का आध्यात्मिक व आत्मिक विकास करना ही है, न कि अंधविश्वास में डालना। आइए सबसे पहले बात करेंगे उन मुख्य ग्रहों की स्थितियों के बारे में जिससे 2019 का पूर्ण निचोड़ निकाला जाए कि मेष राशि के लिए 2019 का पूरा वर्ष कैसे प्रभाव देने वाला साबित होगा। मेष राशि की चंद्र कुंडली के हिसाब से शनि ग्रह पूरे वर्ष धनु राशि में विराजमान रहेंगे, जो कि आपकी जन्म कुंडली का भाग्य भाव है। बृहस्पति ग्रह वर्ष आरंभ से 5 नवंबर 2019 तक वृश्चिक राशि में रहेंगे, जो कि आपकी जन्म कुंडली का अष्टम भाव है, और उसके पश्चात धनु राशि में चले जाएंगे, जो कि आपका भाग्य स्थान है। राहु ग्रह कर्क राशि से 7 मार्च 2019 को मिथुन राशि में गोचर करेंगे और वर्ष के अंत तक यहीं बने रहेंगे। यह आपकी जन्म कुंडली का तीसरा स्थान है। केतु ग्रह मकर राशि से धनु राशि में गोचर करेंगे और शनि ग्रह के साथ चांडाल योग का निर्माण करेंगे। आपकी जन्म राशि मेष के स्वामी मंगल 6 फरवरी 2019 तक मीन राशि में रहेंगे और वर्ष के अंत तक वृश्चिक राशि तक ही गोचर कर पाएंगे। 22 जून 2019 से 9 अगस्त 2019 तक मंगल अपनी नीच राशि में रहेंगे, जो कि बहुत ध्यान देने वाला समय होगा। कुल मिलाकर मेष राशिफल बनाने में हम सभी ग्रहों के गोचर फलों को ध्यान में रखेंगे, लेकिन यहाँ एपिसोड ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए और ग्रहों के गोचरों की चर्चा नहीं करेंगे। आइए अब ज्योतिषीय प्रकाश में क्रमबद्ध तरीके से जीवन के प्रत्येक महत्वपूर्ण हिस्से पर बात करते हैं।
आर्थिक स्थिति। आर्थिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो वर्ष 2019 थोड़ी बहुत रुकावटों के साथ आपके लिए अच्छा साबित होगा। एक तरफ बृहस्पति की पंचम दृष्टि विदेशों से लाभ के योग बनाएगी, सप्तम दृष्टि धन धान्य में वृद्धि करवाएगी और नवम दृष्टि जीवन में सभी ऐश्वर्य की वृद्धि करवाएगी। वहीं दूसरी तरफ शनि की तीसरी दृष्टि धन लाभ प्राप्ति में बाधाएं व रुकावटों का कारण बनेगी। मार्च 2019 के बाद राहु मिथुन राशि में आकर शनि को थोड़ा अधिक नकारात्मक प्रभाव देने पर विवश करेंगे, तो वहीं पंचम उल्टी दृष्टि प्रभाव से अचानक से रुके हुए धन की प्राप्ति भी करवाएंगे। वर्ष 2019 का नवंबर व दिसंबर महीना आर्थिक दृष्टिकोण से आपके लिए बहुत ज़्यादा शुभ रहेगा। कुल मिलाकर आर्थिक रूप से 2019 आपके लिए अच्छा रहेगा। व्यवसाय। व्यवसायिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो वर्ष 2019 पूरे तरीके से आपके लिए शुभ ही साबित होने वाला है। इस वर्ष आपको आपकी मेहनत का फल तुरंत तो नहीं मिलेगा, क्योंकि कर्म स्थान और लाभ स्थान के स्वामी खुद शनि हैं, जो कि भाग्य भाव में बैठे हैं। इस समय शनि आपके धैर्य की पूरी परीक्षा लेंगे और उसके बाद बड़े शुभ फलों की प्राप्ति आपको होगी। इस समय जल्दीबाजी में कोई भी निर्णय ना लें, क्योंकि यदि इस समय आपको किसी भी प्रकार की हानि होगी तो वह बस जल्दीबाजी के कारण होगी। मार्च के बाद कार्य में अचानक तेजी आने के संकेत भी आपकी कुंडली दे रही है। इस वर्ष व्यवसाय के दृष्टिकोण से कुछ बड़े निर्णय भी लेंगे जो वर्ष के अंत तक आपको बहुत ही शुभ परिणाम देंगे। साझेदारी व्यवसाय में इस वर्ष खुद को बिल्कुल न डालें। नौकरी। नौकरी पेशा लोगों के लिए वर्ष 2019 बहुत ही शुभ फल देने वाला होगा। मार्च तक कार्यस्थल में थोड़ी उथल-पुथल की स्थिति बनी रहेगी, जिसमें आपके ट्रांसफर की बातें तक होंगी, लेकिन मार्च के बाद सभी स्थितियां आपके अनुकूल होती जाएंगी। इस वर्ष नौकरी के चलते छोटी और बड़ी यात्राओं के योग भी बनते रहेंगे। 22 जून से 9 अगस्त 2019 तक का समय आपके लिए थोड़ा सावधानी बरतने वाला रहेगा। इस समय नौकरी न बदलें और कार्यस्थल पर वाणी का प्रयोग सोच समझकर करें। 5 नवंबर के बाद मनचाही जगह नौकरी मिलने के योग भी बनेंगे। शिक्षा। शिक्षा के दृष्टिकोण से वर्ष की शुरुआत काफी मेहनत से शुरू होगी। 25 फरवरी से 3 मई 2019 तक का समय बुध का गोचर आपकी शिक्षा में बाधाएं डालने का मुख्य कारण साबित होगा। इस समय आपको बहुत ज़्यादा एकाग्र रहने की ज़रूरत है। इस समय मित्र मंडली से भी दूर रहने की सलाह आपको दी जाती है।
इसके पश्चात 22 जून से 9 अगस्त तक आपके राशि स्वामी मंगल अपनी नीच राशि से गोचर करेंगे, जो कि आपके स्वास्थ्य और परिवार की वजह से आपकी शिक्षा में बाधा बना सकते हैं, इसलिए इस समय सावधान रहें। कुल मिलाकर शिक्षा के दृष्टिकोण से वर्ष की शुरुआत थोड़ी ढीली साबित होगी, लेकिन अंत में आप तेजी से वापसी करेंगे। पारिवारिक सुख। पारिवारिक सुख की दृष्टि से देखा जाए तो वर्ष 2019 मिले जुले फल देने वाला साबित होगा। मुख्य रूप से वर्ष आरंभ से लेकर 7 मार्च तक का समय और उसके बाद 22 जून से लेकर 9 अगस्त तक का समय बेवजह की लड़ाई और असंतोष को बढ़ाने वाला साबित हो सकता है। इस समय आपको अपने ऊपर संयम रखने की बहुत अधिक जरूरत है, क्योंकि लड़ाई झगड़ा किसी चीज का हल नहीं है। नवंबर व दिसंबर के महीने में परिवार में कोई बड़ा पूजा अनुष्ठान व विवाह के योग बन रहे हैं। परिवार में जिन लोगों के विवाह अभी तक नहीं हुए हैं, उनके विवाह इस समय होने के सुंदर योग बन रहे हैं। जीवन साथी व प्रेम संबंध। जीवन साथी व प्रेम संबंधों के दृष्टिकोण से यह वर्ष कुछ नकारात्मक प्रभाव दे सकता है। इस समय राहु और शनि की स्थिति आपके चरित्र पर उंगली उठवा सकती है। इस समय आपके ऊपर झूठे आरोप भी लग सकते हैं, इसलिए इस समय थोड़ा जागरूक रहें। 22 जून से 9 अगस्त 2019 के बीच का समय आपके लिए बहुत अधिक अशुभ है, इसलिए इस समय आवेश में आकर कुछ भी बोलने से बचें। इस समय यदि कोई भी बात आपको निरंतर परेशान कर रही है तो उसका समाधान साथी के साथ बैठकर शांतिपूर्वक निकालें, न कि लड़ झगड़ करके। 10 सितंबर से 4 अक्टूबर 2019 तक का समय भी अपने स्वभाव पर विशेष ध्यान रखें। कुल मिलाकर यह समझ लें कि समझदारी, शांति और सरलता ग्रहों के नकारात्मक प्रभाव को भी दूर कर देती है। स्वास्थ्य। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से वर्ष 2019 आपको परेशान कर सकता है। इस समय बृहस्पति की स्थिति आपके अष्टम भाव में बनेगी, जो पेट संबंधी बीमारियों को बढ़ाती है। इस समय लीवर, आंतों और हाजमे से संबंधित परेशानियां आपको बार-बार हो सकती हैं। आपके स्वास्थ्य में पूर्ण रूप से सुधार 5 नवंबर के बाद से आएगा। इस समय अपने खान पान पर विशेष ध्यान रखें और हल्का गर्म पानी पीने की आदत डालें। अब हम आपको 2019 के लिए कुछ विशेष उपाय बताने जा रहे हैं, जो कि ग्रहों के नकारात्मक गोचर से आपको सुरक्षा प्रदान करने के साथ-साथ आपको तेजी से सफलता भी दिलाएगा।
पहला उपाय आता है मंत्र क्षेत्र से। वर्ष 2019 में शनि और केतु ग्रह आपके भाग्य भाव में बैठे हैं और शनि ग्रह तीसरी दृष्टि से धन लाभों को और दसम दृष्टि से रोगों को बढ़ाने का कार्य कर रहे हैं। इसलिए इस समय आपको शनि शांति के लिए शनि गायत्री मंत्र का पाठ जरूर करना चाहिए। मंत्र जाप के लिए आपको रुद्राक्ष की माला का प्रयोग करना चाहिए। मंत्र इस प्रकार है। ओम काकध्वजाय विद्महे खड़ग हस्ताय धीमहि तन्नो मंदा प्रचोदयात्। दूसरा उपाय आता है यंत्र प्रयोग से। भोजपत्र पर अष्टगंध और अनार की कलम का प्रयोग करते हुए राहु के 108 अंक यंत्रों का निर्माण करें और किसी भी शनिवार के दिन इन यंत्रों को साफ बहते जल में एक एक करके प्रवाहित करें। तीसरा उपाय आता है रुद्राक्ष धारण से। वर्ष 2019 में राहु और शनि के नकारात्मक प्रभाव को समाप्त करने के लिए दो सातमुखी और एक आठमुखी नेपाली रुद्राक्ष शुक्ल पक्षीय सोमवार के दिन धारण करें। चौथा उपाय आता है रत्न धारण। वर्ष 2019 में चंद्रलग्न, पंचम व भाग्य स्थान के रत्नों को अष्ट धातु में कवच रूप में धारण करना आपके लिए बहुत शुभ और सफलतादायक सिद्ध होगा। कवच बनवाने व धारण करने से पूर्व अपना जन्म कुंडली विश्लेषण जरूर करवाएं। पांचवा उपाय आता है वैदिक जाप के क्षेत्र से। वर्ष 2019 में शनि ग्रह शांति के लिए वैदिक जाप करवाना आपके लिए विशेष फल देने वाला होगा। छठा उपाय आता है तीर्थ यात्रा। इस वर्ष हनुमान जी और शनि देव के पौराणिक मंदिरों की यात्रा आपके लिए विशेष फल देने वाली साबित होगी। सातवां उपाय आता है दान क्षेत्र से। जैसा कि मैं सदैव से आपको बताता हूं कि कलयुग में नवग्रह शांति का सबसे उत्तम उपाय दान करना है, इसलिए वर्ष 2019 में भी आप शनि व राहु से संबंधित दान जरूर करें। भूखों को भोजन, जरूरतमंदों को वस्त्र, आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों की शिक्षा प्राप्ति में सहायता, नेत्रहीनों का ध्यान, असहाय और वृद्ध लोगों की तन मन धन से सहायता के बावजूद यदि फिर भी कुछ करने का मन करे तो शनि मंदिर में प्रत्येक शनिवार काली उड़द नीले कपड़े में बांधकर दान करें। जीवन शुभ व प्रगतिशील बनेगा। नववर्ष 2019 आपके लिए सभी क्षेत्रों से शुभ रहे और अपने परिवार और मित्रों के साथ आप जीवन के सभी सुखों व आनंदों को प्राप्त करें, ऐसा मेरी माँ भगवती दुर्गा जी से प्रार्थना है। इसी के साथ हम आज के लिए आपसे आज्ञा चाहते हैं। आपका जीवन शुभ व मंगलमय हो। नमो नारायण।